दिग्गज कारोबारी Mukesh Ambani ने बड़ा फैसला लिया है। Mukesh Ambani की कंपनी रिलायंस रिटेल अपनी डिपार्टमेंटल चेन में Centro stores को बंद करने जा रही है। अभी इन स्टोर्स को अस्थायी रूप से बंद किया जाएगा। Mukesh Ambani ने दो साल पहले ही Centro के स्टोर्स खोले थे। अब देश भर में इन स्टोर्स के बंद होने की खबर आ रही है। साल 2022 के सितंबर में रिलायंस इंडस्ट्रीज के रिटेल डिवीजन ने फ्यूचर ग्रुप के सेंट्रल को Centro में बदल दिया था। अब ऐसा क्या हुआ जो इन्हें बंद किया जा रहा है? रिलायंस रिटेल की देश भर में कितने स्टोर्स बंद करने की तैयारी है? ये पूरा मामला क्या है, हम आपको बताने जा रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रिलायंस रिटेल ने अभी तीन स्टोर्स बंद किए हैं। इस महीने के अंत तक करीब 24 स्टोर्स और बंद करने की तैयारी है। रिलायंस रिटेल की कमान ईशा अंबानी संभालती हैं। ईशा अंबानी के नेतृत्व वाली कंपनी ने अपने फैशन और lifestyle departmental store Reliance Centro को अस्थायी रूप से बंद करने का फैसला किया है। बड़ा सवाल, क्यों रिलायंस इंडस्ट्री की ये दुकानें बंद हो रही हैं? क्यों रिलायंस इंडस्ट्रीज ने इस दुकान का शटर गिराने का फैसला कर लिया? खबर है कि कंपनी देश भर में Centro के करीब 80 स्टोर्स को अस्थायी तौर पर बंद करेगी। हालांकि ये तस्वीर साफ नहीं है कि कंपनी कितने Centro stores को बंद करने जा रही है और इन स्टोर्स को वापस खोलेगी भी या नहीं, ये भी अभी साफ नहीं है। ये बात भी साफ नहीं है कि अगर ये स्टोर्स दोबारा खुलते भी हैं तो रिलायंस रिटेल्स इन दुकानों में लोकल और ग्लोबल सामानों को जगह देगी भी या नहीं। इन स्टोर्स को बंद करने के पीछे कंपनी का ये कहना है कि कंपनी अपने ब्रांड्स और लेबलों को प्रमोट करना चाहती है। रिलायंस रिटेल ने रीमॉडलिंग प्रोसेस के तहत Centro stores को अस्थायी तौर पर बंद करके खुद के ब्रांड पर फोकस बढ़ाने के लिए ये फैसला लिया है। इन आउटलेट्स पर बिक्री को अभी रोक दिया जाएगा। रिलायंस की कई ग्लोबल ब्रांड्स के साथ साझेदारी है, जिसमें गैप और सुपर ड्राई जैसे 80 से ज़्यादा विदेशी ब्रांड शामिल हैं। Centro stores पर साढ़े चार सौ से ज़्यादा लोकल और इंटरनेशनल ब्रांड उपलब्ध हैं। आपको क्या लगता है कंपनी क्यों अपने स्टोर्स बंद कर रही है? कमेंट में बताएं। वीडियो को लाइक शेयर करें और देखते रहें cool daddy show.